हेलो दोस्तों हमारे देश भारत में रहस्यमाई और प्राचीन मंदिरों की कोई कमी नहीं है कुछ ऐसा ही एक मंदिर उत्राखंड के श्री नगर से करीब 14 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित है इस मंदिर में हर दिन एक चमतकार होता है जिसे देखकर लोग हैरान हो जाते हैं दरसल इस मंदिर में मौझूद माता की मूर्ती दिन में तीर बार अपना रूप बदल लेती है मूर्ती के साथ होने वाला बदलाव को देख लोग हैरत में पढ़ जाते हैं इस मंदिर को धारी देवी मंदिर के नाम से जाना जाता है। धारी देवी की मूर्ती सुबह में एक कन्या की तरह दिखती है। फिर दोपहर में यूती और शाम को एक बुड़ी महिला की तरह नजर आती है। ये नजरा वाकई में हैरान कर देने वाला होता है। देवी काली माता को समर्पित इस मंदिर के बारे में माननेता है कि यहां मौझूद मा धारी उत्रा खंड के चार धाम की रक्षा करती हैं। इस माता को पहाडों और तिर्थ यात्रियों की रक्षक देवी माना जाता है। धारी देवी मंदिर जहील के ठीक बीचों बीच इस्तित हैं और एक पौराणी कथा के अनुसार एक बार भीशा बार से मंदिर बह गया था। साथी साथ उसमें मौझूद माता की मूर्ती भी बह गई। वह धारों गाउं के पास एक चटान से टकराकर रुख गई। और कहते हैं कि उस मूर्ती से एक इश्वर्य आवाज निकली। जिसने गाउं वालों को उस जगह पर मूर्ती अस्थापित करने का निर्देश दिया। उसके बाद गाउं वालों ने मिलकर वहां माता का मंदिर बना दिया। पुजारियों की माने तो मंदिर में मंधृर्य की प्रतिमाद द्वापर यूग से अस्थापित है। अस्थानियों लोगों के मुताटिक मांध्यारी के मंदिर साल 2010 में तोड दिया गया था। और उनकी मूर्ती को उनके मूल अस्थान से हटा दिया गया था जिस वज़से उस साल उत्राखंड में भयानक बाढ़ आई थी जिसमें हजारों लोग मारे गए थे और माना जाता है कि धारी देवी की प्रतिमा को 16 जून 2013 की शाम को हटाय गया था और उसके कुछी घंटों ब Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates